Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Doms Industries Limited का जिस ipo का प्राइस बैंड फिक्स कर दिया गया, मतलब इसका कितने प्राइस पे इसकी ipo लाई जा रही है फिक्स कर दिया गया। और गाइस इसका अगर हम देखेंगे तो इसका जीएम ओपनिंग होने से पहले इसके gmp बहुत ही ज़बरदस्त तेजी आया और आखिर इसके प्राइस बैंड कितना रखा गया है। और इस ipo में गाइस कंप्लीट एनालिसिस करेंगे इसका, इसके financial condition, performance, business model, complete analysis के हम लोग डिस्कस करेंगे गाइस। और इसके कॉम्पिटिटर भी बहुत सारे भी कंपनी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है, उन सभी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, इसके कुछ रेशियोज के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम लोग इसके बिजनेस मॉडल को जानेंगे जो कि doms industries limited है। और इसका बिजनेस मॉडल अगर हम लोग देखेंगे तो ऐसे देखिए, कंपनी जो है ये एक स्टेशनरी और आर्ट प्रोडक्ट कंपनी है जो कि प्राइमरी बिजनेस करती है, जिसमें कंपनी डिजाइनिंग, डेवलपिंग और मैन्युफैक्चरिंग और सेलिंग करती है वाइड रेंज ऑफ इन सभी प्रोडक्ट्स का फ्लैगशिप ब्रांड के अंदर, जो कि इसका खुद का ब्रांड है, फ्लैगशिप ब्रांड है doms. इनके इन, इन doms के अंडर जो है कंपनी इन सभी प्रोडक्ट्स का, मतलब स्टेशनरी और आर्ट का प्रोडक्ट जैसी प्रोडक्ट जितने भी इन दोनों कैटेगरी में जितने भी प्रोडक्ट्स आते हैं गाइस, उन सभी का वाइड रेंज का जो है डिज़ाइन, डेवलप, मैन्युफैक्चर और सेल करता है। और ये 31 मार्च 2023 के डेटा के अकॉर्डिंग, मतलब रिसेंट डेटा के अकॉर्डिंग लगभग अराउंड 40 से भी ज़्यादा कंट्रीज में इसका प्रेजेंस है, मार्क कर चुका है। और अराउंड अगर देखिएगा तो कंपनी जो है पेंसिल, मतलब कंपनी का दो मेन, मेनली स्टेशनरी प्रोडक्ट जो है इसमें मेनली है पेंसिल्स और सेकंड है मैथमेटिकल इंस्ट्रूमेंट बॉक्स। और इसमें अगर देखें तो पेंसिल्स में अराउंड इंडिया में पेंसिल में 29% मार्केट शेयर है और मैथमेटिकल इंस्ट्रूमेंट्स में 30% का मार्केट शेयर है फिस्कल 23, मतलब फाइनेंशियल ईयर 23 का डेटा के अकॉर्डिंग, जो कि सब कोर प्रोडक्ट है पेंसिल और मैथमेटिकल इंस्ट्रूमेंट बॉक्सेस। और इसका अगर हम देखेंगे तो कंपनी जो है वेल डिजाइंड और क्वालिटी स्टेशनरी और आर्ट मटेरियल प्रोडक्ट को जो सो ऑफर करता है, जो कि क्लासीफाई किया गया 7 कैटेगरीज में, जिसमें फर्स्ट है स्कॉलास्टिक स्टेशनरी, सेकंड है स्कॉलास्टिक आर्ट मटेरियल, थर्ड है पेपर स्टेशनरी, फोर्थ है किट्स एंड कॉम्बोज और फिफ्थ है ऑफिस सप्लाईज और सिक्स्थ है हॉबी एंड क्राफ्ट और सेवन्थ है गाइस फाइन आर्ट प्रोडक्ट्स। ये 7 तरह की जो है उसकी कैटेगरीज में, 7 कैटेगरीज में जो है क्लासीफाई किया, किया गया है इनके स्टेशनरी और आर्ट मटेरियल प्रोडक्ट्स का। और 2012 में कंपनी ने फिला के साथ, जो कि एक लिस्टेड इटालियन मल्टीनेशनल कंपनी है, मतलब कि इटालियन इटली की एक मल्टीनेशनल कंपनी है, उनके साथ 2012 में कंपनी ने एक स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप में एंटर किया था, जिसके कारण कंपनी जो है आर्ट मटेरियल्स और स्टेशनरी प्रोडक्ट्स को ग्लोबल प्रेजेंस में, मतलब ग्लोबल लेवल पर अलग अलग तरह की आर्ट मटेरियल्स और स्टेशनरी प्रोडक्ट्स का सप्लाई कर सके। इसके लिए फिला के साथ कंपनी ने एक स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप किया 2012 में। और यहाँ पे पार्टनरशिप जो हुआ है फिला के साथ, इसके कारण गाइस कंपनी को इंटरनेशनल मार्केट में एक्सेस जो है गेन हो चुका है, जिसमें कंपनी अपने इन सब अब जो प्रोडक्ट कंपनी मैन्युफैक्चर करती है ना, उसका डिस्ट्रीब्यूशन के लिए इंटरनेशनल मार्केट का जो है सो एक्सेस कंपनी को गेन हो चुका है, क्योंकि फिला के साथ पार्टनरशिप किया। और फिला कंपनी जो है ना, ये एक इटालियन मल्टी कंपनी है, इटली की एक मल्टीनेशनल कंपनी मतलब कि एमएनसी कंपनी है। और यहाँ पे कंपनी जो ऑगमेंटेड है उनके आर एंड डी और टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज को जो है ऑगमेंट भी कर सकती है, कर सकती है फिला के, फिला कंपनी को। और इसके साथ जो है एक एक्सक्लूसिव टाई अप भी कर चुका है सर्टेन एंटिटीज, मतलब फिला ग्रुप के का जो कुछ सर्टेन एंटिटीज है उसके साथ भी कंपनी ने एक्सक्लूसिव टाई अप भी किया है, दो हज़ार बारह में ही किया था इस एग्रीमेंट के अंदर। और जिसके कारण कंपनी जो है सभी कैटेगरीज के इन सभी प्रोडक्ट्स को सभी कैटेगरीज के जो कि ट्रेडमार्क और doms के नाम के अंडर जो है सभी कैटेगरीज के जो है सो डिस्ट्रीब्यूशन और मार्केटिंग कर सके। और ये जो ट्रेडमार्क वगैरह किया जा रहा है ये इंडिया में नेपाल, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार और मालदीव्स, इन सभी कंट्रीज में जो है सो ट्रेडमार्क और इनके नेम के अंडर जो है प्रोडक्ट्स का जो है सो यहाँ पे मतलब कि डिस्ट्रीब्यूशन और मार्केटिंग करती है, जो कि फीला के साथ इस कंपनी को बेनिफिट हुआ है। यहाँ पे कंपनी के प्रोडक्ट जो है ना ये doms इसका जो फ्लैगशिप ब्रांड है doms के अंडर जो है सब प्रोडक्ट जितने भी है मार्केटिंग होते हैं। और कुछ अदर सब अदर ब्रांड है या फिर सब ब्रांड भी कह सकते हैं, जिसमें है सी थ्री, एमेरीज, फिक्सी फिक्स जैसी कम ब्रांड सब ब्रांड से या फिर अदर ब्रांड है जो कि इसके फ्लैगशिप ब्रांड के अंदर जैसे प्रोडक्ट्स का वजह से मार्केटिंग करती है। अगर हम बात करें कंपनी का प्रोडक्ट्स का तो यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं, सॉरी गाइज, यहाँ यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं कौन कौन सी प्रोडक्ट्स देख सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट्स है, ये सभी तरह की प्रोडक्ट्स कंपनी जो है सो सप्लाई करती है। और अगर हम आगे बात करें, अब हम इसके कंपनी का जो है फिनेंशियल देखेंगे, जो कि अगर हम इसके फिनेंशियल को देखेंगे गाइस तो 21 में तो देखिए नंबर करोड़ में है, 21 में रेवेन्यू था 408.7 करोड़ का और वहीं एक्सपेंसेस हुआ था 416 करोड़ का, जिसके कारण कंपनी को लॉसेस हुआ था 6 करोड़ का और डेट था 97 करोड़ का। लेकिन 22 में 686 करोड़ का रेवेन्यू है और एक्सपेंस हुआ था 662 करोड़ का और प्रॉफिट है 17.1 करोड़ का और डेट है 84 करोड़ का। यहाँ पे क्या है, अच्छी बात यहाँ निकल के पॉजिटिव साइन निकल के आया कि 22 में कंपनी का रेवेन्यू जो है ना बहुत तेजी से इंक्रीज किया और जहाँ कंपनी को एक्सपेंसेस ज़्यादा होने का लॉसेस हो रही थी वहाँ 22 में कंपनी प्रॉफिट की ओर बढ़ी है। और वही अगर हम देखें डेट भी कंपनी ने डिक्रीज किया है, 97 करोड़ से 84 करोड़ पे आया। लेकिन 23 में अगर देखिएगा तो 1216 करोड़ का इसका रेवेन्यू है, 1077.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, इसके कारण प्रॉफिट है 102.8 करोड़ का और डेट है 100 करोड़ का। यहाँ पे गाइस 23 में डेट वापस से इंक्रीज किया जबकि 22 में डिक्रीज किया था, लेकिन रेवेन्यू और प्रॉफिट बहुत तेज़ी से इंक्रीज किया है। यहाँ पे देख सकते हैं रेवेन्यू भी बहुत तेज़ी से इंक्रीज करती हुई नजर आई, लगभग 90% के आसपास जो है इंक्रीज किया है, डबल से थोड़ा सा कम इंक्रीज किया, लेकिन प्रॉफिट अगर देखें तो बहुत तेज़ी से इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम रेशियोज देखेंगे तो रिटर्न ऑन इक्विटी जो है 33.54% का बहुत ही स्ट्रॉन्ग मेंटेन कर रखी है। आर ओ सी मतलब return on capital employed 33.31%।
Thirty three point three one percent की आर ओ सी ई है। और डेट टू इक्विटी अगर देखें बहुत ही लो है, मतलब कि कंपनी पर डेट बहुत ही कम है, zero point two eight time का डेट टू इक्विटी देखने को मिल रहा है। लेकिन ई पी एस जो है अर्निंग पर शेयर eighteen point two nine rupees का है और रिटर्न ऑन नेटवर्थ 28.39% की है। तो यहाँ देख सकते हैं गाइस, कंपनी जो है इसका जो के पी आई मतलब कि परफॉर्मेंस इंडिकेटर रेशियोज वगैरह जो है बहुत अच्छी तरह मेंटेन कर रखा है। वहीं अगर हम इसके प्रोमोटर्स की बात करें तो कंपनी के जो प्रमोटर है संजय मनसुख लाल रजानी, केतन मनसुख लाल रजानी फिला जिसके साथ कंपनी पार्टनरशिप किया है, संतोष रसिक लाल रवेशिया और चांदनी विजय सोमाइया इसके प्रमोटर है। और प्रमोटर होल्डिंग की बात करेंगे तो गाइस प्री इशू अभी 100% का होल्डिंग है। और यहाँ पे जो रिजर्वेशन दिया गया है ना, क्यू आई बी को 75% का, एच एन आई को 10% का, रिटेल को 15% का ऑफर दिया गया है। मतलब कि यहाँ पे मेनली कंपनी जो फंड रेज करना चाह रही है क्यू आई बी कैटेगरी से फंड रेज करना चाह रही है। G M financial limited, B N P Paribas, I C I C I securities और I double I F L securities इसके लीड मैनेजर है। Link in time India private limited इसके रजिस्ट्रार है। अगर स्ट्रेंथ की बात करें तो कंपनी जो है इंडियन स्टेशनरी आर्ट एंड मतलब Indian stationery and art material industry में लीड, लीडरशिप पोजीशन बना रखा है, जो कि वाइडेस्ट रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स जो है सो कंपनी प्रोवाइड करता है, जो कि रैपिड बिजनेस ग्रोथ को ड्राइव कर रही है। और स्ट्रॉन्ग ब्रांड रिकॉल ड्राइवन है, जो कि हाई क्वालिटी के द्वारा इनोवेटिव और डिफ्रेंशिएटेड प्रोडक्ट्स के द्वारा स्ट्रॉन्ग ब्रांड रिकॉल भी है। वर्ल्ड क्लास मैन्युफैक्चरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो कि फोकस किया जाता है बैकवर्ड इंटीग्रेशन को पर फोकस किया जिससे एफिशिएंसी को ड्राइव कर सके। Robust multi channel distribution network है और स्ट्रॉन्ग पैन इंडिया और इंटरनेशनल प्रेजेंस है। स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप भी किया है फीला के साथ, जो कि इसको ग्लोबल मार्केट में और प्रोडक्ट नो how में जो जो है सो एक्सेस कर सके, फीला के साथ पार्टनरशिप किया है, जो कि इसका कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ भी है। वहीं अगर हम इसके इस कॉम्पिटिटर की बात करें तो ऑलरेडी जो लिस्टेड है Kokuyo Camlin limited, Link limited, Navneet education limited और फ्लेयर राइटिंग इंडस्ट्रीज लिमिटेड, मतलब ये तीनों कंपनी ऑलरेडी लिस्टेड। और ये जो फ्लेयर राइटिंग इंडस्ट्रीज है रिसेंटली लिस्टेड हुआ, बहुत ही स्ट्रॉन्ग जो है लिस्टिंग गेन मिला था, अराउंड फिफ्टी टू एटी परसेंट के आसपास की लिस्टिंग गेन मिला था, बहुत ही स्ट्रॉन्ग। एक्चुअली मुझे याद नहीं कितनी मिला, लेकिन बहुत ही स्ट्रॉन्ग लिस्टिंग गेन मिला था। अब हम बात करेंगे कंपनी के डिटेल्स की, जो कि डेट्स वगैरह का। देखिए 13 दिसंबर को ओपन हो रहा है, मतलब नेक्स्ट वीक ये ipo ओपन हो रही है और 15 दिसंबर को क्लोज किया जाएगा। 3 डे ipo है, बुक बिल्ड इशू ipo है, जिसमें से 1200 करोड़ का जो है सो फंड जो है सो इशू कर रही है। और गाइस शेयर जो इशू कर रही है ना, one crore fifty one lakh eighty nine thousand eight hundred seventy four shares का जो इशू कर रही है 1200 करोड़ में। और इसमें से 350 करोड़ का अगर देखिए तो फ्रेश इशू किया जा रहा है और 850 करोड़ का ऑफर फॉर सेल है। Ten rupees per equity share पे जो है सो प्राइस फेस वैल्यू है और ipo की प्राइस रखी गई है seven hundred fifty to seven hundred ninety rupees per share का। और 18 शेयर्स के lot size, जो कि मिनिमम लॉट से ऑर्डर जो होगा 18 शेयर्स का एक लॉट होगा। और गाइस यहाँ पे एक स्पेशल केस है, सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर शेयर का जो है सो एम्प्लॉय डिस्काउंट दिया गया था और B S E N S E दोनों में लिस्टेड होने जा रही है। और अगर हम बात करें यहाँ पे गाइस कंपनी में जो डेट्स वगैरह देखिए ओपनिंग और क्लोजिंग का मैंने ऑलरेडी बात कर दी, थर्टीन को ओपन होगा, फिफ्टीन को क्लोज होगा। अलॉटमेंट डेट रखा गया है एटीन दिसंबर का, नाइनटीन को रिफंड रिलीज किया जाएगा, नाइनटीन को ही सी एस डीमैट अकाउंट में क्रेडिट होंगे और ट्वेंटी दिसंबर को लिस्टिंग डेट रखा गया, मतलब टी प्लस थ्री टाइमलाइन को फॉलो कर रही है। वहीं अगर हम बात करेंगे गाइज इस कंपनी के ऑब्जेक्टिव का, तो देखिए कंपनी जो है यहाँ पे एक नया मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को इस्टेब्लिश करना चाहती है। इसमें कंपनी पार्टली फिनांस का जो प्रपोजल लेके आई थी, जिससे प्रोडक्ट कैपेबिलिटीज़ को जो है एक्सपैंड कर सके, wide range of writing instruments, water colour pens, markers और हाईलाइटर्स के लिए जो है सो मतलब प्रोडक्ट कैपेबिलिटीज़ का जो है एक्सपैंड कर सके, इसके लिए एक नया मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का सेटअप इस्टेब्लिश करना चाह रही है। इसके लिए पार्टली पार्टली जो है सो फिनांस करना चाह रही है, इसके लिए प्रपोजल लेके आया था और इसी के लिए जो है सो ipo लाया गया। और जनरल कॉर्पोरेट पर्पस, एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है इस कंपनी का। कारण क्या है कि कंपनी एक नया मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी का सेटअप करना चाह रही है। ऑलरेडी कंपनी मार्केट में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा जैसे एक लीडरशिप मेंटेन कर रखा है, मार्केट शेयर बहुत लीडरशिप मेंटेन कर रखी है, पेंसिल में हो या फिर मैथमेटिकल इंस्ट्रूमेंट्स में हो, इन सभी मतलब कि कंपनी जो है बहुत लीडरशिप बना रखा है और एक नया मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी सेटअप करी है। फिला के साथ कंपनी का आ, मतलब कि स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप कर रखा है, जिसके कारण इस कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम इसके gmp की बात करेंगे तो इसका जो gmp है फोर हंड्रेड टेन रुपीज़ पर इसका gmp ट्रेंड कर रहा है, जिसके अकॉर्डिंग fifty to fifty five percent पर शेयर का जो है सो लिस्टिंग गेन मिलने के चांस, जो कि कह सकते हैं एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग लिस्टिंग मिल रही है। तो गाइज अगर आप इसमें अप्लाई करने का सोच रहे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं गाइज, बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी, बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस है। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.